Hi friend, technical SHIRAJI YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमने एक memory card है जो हमने मल्टी बूट करा है, मतलब इसमें हमने एक से ज़्यादा विंडो को बूटेबल बनाया है, जिसमें मैंने विंडो सेवन और विंडो टेन को एक ही चिप में डालकर अपना बना के रख लिया है। पहले क्या था कि पहले जैसे हमें विंडो सेवन बनानी होती है तो विंडो सेवन के लिए अलग pen drive बनानी होती है और विंडो टेन के लिए अलग pen drive बनानी होती है और विंडो सेवन के लिए अलग बनानी होती है। लेकिन नहीं, मल्टी बूट में ये होता है कि आप कई सारी विंडो को, मतलब कई सारी विंडो जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है उन्हें आप एक ही pen drive में बनाकर रख सकते हो और आपको जो सी भी विंडो को इंस्टॉल करना है आप उसी pen drive से इंस्टॉल कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर मैंने अपनी pen drive में विंडो सेवन और विंडो टेन को बनाया है, तो दोनों ही मेरी विंडो टेन और विंडो सेवन सक्सेसफुल एकदम bootable pen drive बन गई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। मैं इसमें चाहता हूँ LINUX भी बना सकता हूँ, मतलब मल्टीपल विंडो को एक ही pen drive में बनाकर रख सकता हूँ। मुझे ज़रूरत नहीं है कि अलग-अलग pen drive बनाकर रखूँ मैं हर, हर विंडो के लिए। तो देखते हैं मैंने किस प्रकार से इस bootable pen drive को बनाई। तो चलते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो फ्रेंड देख सकते हो कि आप, मैंने अपनी pen drive को मल्टी बूट बनाया और मल्टी बूट में मैंने विंडो सेवन और विंडो टेन को एक ही pen drive में रख लिया है। मतलब मुझे ज़रूरत नहीं है अब अलग-अलग pen drive बनाने की। आप देख सकते हो स्क्रीन पर मैंने जैसे देख सकते हो आप विंडो टेन और विंडो सेवन एक ही pen drive, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम देखेंगे आज की वीडियो में। पहले देखते हैं कि हमारी जो विंडो है, हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आप देख सकते हो स्क्रीन पर हमारी जो विंडो है वो इंस्टॉल हो रही है अच्छी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी आसानी से इंस्टॉल हो रही है। जैसा कि आप देख सकते हो विंडो का आ गया है इस पर, हम यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं आराम से। ये आ गया, यहाँ से हम अपनी विंडो को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसी प्रकार से मैं अपनी देखता हूँ दूसरी विंडो को, दूसरी विंडो हमारी काम करेगी कि नहीं। विंडो सेवन को चेक करता हूँ तो देखना विंडो सेवन भी हमारी आराम से काम कर रही है। क्या आप देख सकते हो विंडो सेवन ये भी काम कर रही है। तो आज की इस वीडियो में यही देखेंगे कि इस प्रोसेस को हम किस प्रकार से करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही आसानी से हम अपनी pen drive को मल्टी बूट बना सकते हैं। तो चलते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स आप, आपको अपनी स्क्रीन पर आ जाना है और आपको एक अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना। मैं कर लेता हूँ गूगल क्रोम को और यहाँ पर टाइप करना win setup from USB, W I N S E T U P F R O M U S B और आपको करके एंटर करना है, bin setup from U S B आपको टाइप करके एंटर करना है। जैसे ही आप टाइप करोगे आपको एक वेबसाइट दिखाई देगी। तो आपको ये पहली वाली वेबसाइट पे नहीं जाना, आपको जाना है, आपको मैं दिखा देता हूँ कौन सी वेबसाइट पे जाना है। तो फ्रेंड्स आपको जाना है फाइल ईगल डॉट कॉम, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर फाइल ईगल डॉट कॉम, इस पर आपको क्लिक करना है, फाइल ईगल डॉट कॉम। इसी पर यह सॉफ्टवेयर आपको मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है, बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर लगा। उसके बाद आपको ये डाउनलोड लिंक में आपको मिल जाएगा यहाँ पर, यहाँ से आपको डाउनलोड करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके यहाँ पर एकदम मतलब आपको जहाँ भी अपनी फ़ाइल सेव करनी है आप वहाँ पर सेव कर लेना। तो हमारी जब फाइल सेव हो गई आराम से बेफिक्र होके, उसके बाद हमें इसे करना है एक्सट्रैक्ट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे इसे आप करना एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप इसके बगल में एक फ़ोल्डर बन जाएगा इसी के नाम का। इस फोल्डर को आपको करना है ओपन, ठीक है। इस फोल्डर को आपको करना है ओपन। ओपन करने के बाद यदि आपका सिस्टम बत्तीस बिट का है तो आप करना ऊपर वाला, यदि आपका सिस्टम 64 बिट का है तो आपको करना है नीचे वाला जिस पे लिख रहा है 64, ठीक है। आपको इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ओपन, ओपन हो गया। तो फ्रेंड्स अब देखते हैं अपनी प्रोसेस को। अपनी pen drive को अपने पीसी से अटैच कर लेना। तो फ्रेंड्स मेरे पास ये pen drive थी जिसका साइज था आठ जी बी, ठीक है। लेकिन मुझे इसमें दो विंडो को इंस्टॉल करना था, मतलब दो विंडो को बूटेबल बनाना था, एक विंडो सेवन को और एक विंडो टेन को। दोनों का साइज मतलब तीन पॉइंट तीन जी बी का, एक का साइज होता है चार पॉइंट पाँच पाँच जी बी। मतलब मुझे कम से कम सोलह जी बी की pen drive चाहिए, मतलब सोलह जी बी की स्पेस चाहिए। तो मेरे पास pen drive नहीं है सोलह जी बी की, इसलिए एक मैं यूज करूँगा memory card जो मोबाइल में लगता है। ये मेरा memory card है सोलह जी बी का, ठीक है। और इसको अटैच करने के लिए मैं यूज करूँगा अडेप्टर का, अडेप्टर जो आसानी से हमें मार्केट में मिल जाता है। इस memory card को मैं इस अडेप्टर में अटैच कर दूंगा और अटैच करने के बाद मैं इस अडेप्टर को अपने पीसी से अटैच कर दूंगा। तो जो मेरा memory card है वो काम करने लगेगा। यदि फ्रेंड्स आपको एक विंडो बनानी होता है, मतलब एक ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना होता है, तो आपको कम से कम आठ जी बी की pen drive चाहिए। यदि आपको दो ऑपरेटिंग सिस्टम आता है सोलह जी बी की pen drive चाहिए आपको, pen drive हो या memory card हो। यदि आपको बनानी है तीन ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही pen drive में, तो आपकी सोलह जी बी की pen drive काम कर जाएगी। यदि आपको चार, चार बनाने तब आपको बत्तीस जी बी की pen drive चाहिए, ठीक है। देख लेना आपकी फाइल साइज कितना है, फाइल साइज के अनुसार ही अपनी pen drive को सेलेक्ट कर लेना। pen drive नहीं है तो memory card को भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब चलते हैं अपने प्रोसेस पर। सॉरी दोस्तों, मेरा जो memory card था वो बत्तीस जी बी का था। आपको सबसे पहले ऑटो फॉर्मेट, ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप पहली बार इसमें कोई भी विंडो को बूट कराओ तो पहली बार में इस pen drive को फॉर्मेट करना है, इसलिए हमें सेलेक्ट करना auto format it with F B install, ठीक है। इसके क्लिक करने के बाद आपको फिर विंडो पे क्लिक करना, उसके बाद उसकी I S O file. तो मैं जो I S O file सबसे पहले सेलेक्ट करता हूँ Windows 10 की, तो Windows 10 की I S O file को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मुझे जाना एडवांस ऑप्शन पर, एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद एक मुझे विंडो खुल जाएगी, उस पर जाने के बाद मुझे custom menu, custom menu name for Vista seven eight server source, इस पर क्लिक कर देना है। वो इसलिए क्लिक करना ताकि जब मैं विंडो इंस्टॉल करूँ तो एक मुझे मतलब मेन्यू शो होगा जिस पे लिखा रहेगा जितनी भी मेरी मतलब जितनी भी pen drive में मेरी विंडो होंगी वो सभी मुझको शो कर जाएगा वहाँ पर, जैसा कि आपने देखा था शुरू में। उसके बाद आपको गो कर देना है, उसके बाद इसे कर देना है यहाँ से यस, ठीक है। फिर से आएगा, फिर से यस कर देना है, यस कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके पास कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा, ये मतलब नेम के बारे में पूछना, मतलब नेम आपको देना होगा। यहाँ पर आपको 45 सेकंड का वेट करना है। 45 सेकंड के वेट करने के बाद आपके पास ऑटोमेटिकली नेम चेंज करने के लिए एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी विंडो का नाम रख सकते हो, जैसा कि मैं रख सकता हूँ विंडो सेटअप 10, क्योंकि मैं 10 है तो ऐसा कर दूंगा मैं ओके। ओके करने के बाद मेरी अब कुछ नहीं करना छेड़खानी, हमारी जो मैं pen drive है वो बूट होनी शुरू हो गई, ठीक है। उसके बाद थोड़ा वेट करना, मतलब 5 मिनट का या 10 मिनट का टाइम लगेगा, आपकी जो पहली विंडो है आपकी pen drive में बूट हो जाएगी आराम से, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमारी जो पहली विंडो है Windows 10 हमारी pen drive में बूट हो गई है। अब उसके बाद हम दूसरी विंडो को अपनी pen drive में बूट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब हमें जो दूसरी विंडो है उसकी आईएसओ फाइल को इसमें सेलेक्ट करेंगे। और हाँ, एक बार और ध्यान रखना, ऑटो फॉर्मेट पर आप क्लिक नहीं करना है, अब नहीं करना ऑटो फॉर्मेट पे। तो यहाँ कर लेंगे Windows 7 की आईएसओ फाइल को सेलेक्ट, ठीक है। Windows 7 की आईएसओ फाइल को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद अब करना है एडवांस ऑप्शन। उसके बाद वही हमें एक पॉपअप मतलब एक प्रकार से विंडो फिर ओपन हो जाएगी, वही हमें करना है कस्टम।
इस पर क्लिक कर देना है। जैसा हमने पहले किया था हमें सेम ऐसा ही करना है, ठीक है। बस हमें ऑटो फॉर्मेट नहीं करना है pen drive को बस। उसके बाद हमें जाना है गो। जैसे ही गो पे जाओगे आपको कस्टम नेम करने के लिए आएगा। यहाँ पर 45 सेकंड का वेट करना, आपको फिर ऑटो नेम करेक्शन करने का एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने रख दिया विंडो सेवन रख देता हूँ इसका नाम। तो मेरी pen drive जो है वो बूट होनी शुरू हो गई और विंडो सेवन कुछ देर में बनकर तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। और इससे नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे एक वेंटोय नाम का सॉफ्टवेयर होता है, उससे भी हम मल्टी bootable Pendrive बना सकते हैं, मतलब एक ही pen drive में बनाकर रख सकते हैं। तो एक वेंटोय सॉफ्टवेयर है, उसके बारे में भी हम अगली वीडियो में बातचीत करेंगे। वो भी बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, बहुत ही ईजी सॉफ्टवेयर है। उसमें इससे भी कम प्रोसेस करना होता है, उसमें सीधा कॉपी पेस्ट करना होता है और कुछ नहीं करना। यदि आपको चाहते हो कि वेंटोई वेंटोई सॉफ्टवेयर के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना।